Hello students, welcome in BSc final. मेरा नाम Dr. B. M. Singh, मैं आपको जूलॉजी का फर्स्ट पेपर पढ़ाऊंगा और आज, आज से हम शुरुआत करते हैं जूलॉजी का फर्स्ट पेपर Chordata की, जिसका नाम, जिसका पूरा टाइटल है structure and functions of chordate. ये जो वीडियो लेक्चर है मैंने हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए बन-, तैयार किया है। इसमें ये अपना सिलेबस है यूनिवर्सिटी का, जिसमें ये चार पॉइंट हैं। सेक्शन ए बी सी तीन भागों में ये बटा हुआ है पूरा पेपर, जिसके ए पार्ट में ये चार पॉइंट हैं, जिसमें ब्रैंकियोस्टोमा और हेडमनिया का कंपैरिजन है पहले पार्ट में, एसिडियन टेडपोल है, एफिनिटीज ऑफ हेमिकोर्डेटा, यूरोकोर्डेटा और सेफेलोकोर्डेटा की जो है बंधुताएं हैं। उसके बाद में पेट्रोमाइजोन और एमोसीट लार्वा की स्वभाव, आवास और उसके विशिष्ट लक्षण, ये इसका सिलेबस है सेक्शन ए के अंदर। अब हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले Chordata. Chordata शब्द के बारे में आपको पता होना चाहिए कि कॉर्डेट होते क्या हैं। Chordata शब्द जो है वो उसकी स्थापना बाल्फोर ने सन 1880 में की थी। ये जो Chordata शब्द है ये दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, कॉर्डा ग्रीक भाषा के दो शब्दों से, जिसमें कॉर्डा प्लस एटा। कॉर्डा का अर्थ होता है रोप या रॉड की समान संरचना कोई भी, और एटा का मतलब होता है धारण करने वाले प्राणी, अर्थात notochord धारण करने वाले प्राणियों को कॉर्डेट कहते हैं। नॉन कॉर्डेट, इसके अपोजिट नॉन कॉर्डेट वो प्राणी होते हैं जिनमें notochord नहीं पाई जाती है, या उनको अरज्जुकी प्राणी या नॉन कॉर्डेट कहते हैं, जैसे कि Protozoa, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata आदि। और Chordata वे जंतु होते हैं जिनके अंदर notochord पाई जाती है, जैसे कि मछली है, मेंढक है, छिपकली है, पक्षी, बंदर, मनुष्य, ये सब कॉर्डेट प्राणी कहलाते हैं। इसमें कॉर्डेट का एक, एक टिपिकल एक स्ट्रक्चर दी गई है, प्रारूपिक इसका रूप है एक कॉर्डेट का, जिसके अंदर ये निम्नलिखित भाग पाए जाते हैं। इसमें एक mouth होता है जो फेरिंग्स में खुलता है, फेरिंग्स छिद्रयुक्त होती है, ये इसके गिल छिद्र होते हैं दो नंबर पर, और उसके बाद में ये इसकी एलिमेंट्री कैनाल है, एलिमेंट्री कैनाल का अंतिम जो है वो anus में खुलता है, और उसके बाद में ये इनमें मायोटोम्स पाए जाते हैं, और ये सबसे लास्ट में जो है ये टेल पाई जाती है, इसकी पूंछ पाई जाती है, और उस पूंछ में कॉडल फिन भी पाई जाती है, तैरने के लिए काम में आती है एक्वेटिक वर्टिब्रेट्स में। और उसके बाद पांचवें नंबर पर ये इसकी notochord है, रेड कलर से आगे से पीछे की तरफ ये एक कठोर संरचना रॉड लाइक स्ट्रक्चर पांचवें notochord है, और notochord के ठीक ऊपर पीले रंग की ये nerve cord है, इसकी तंत्रिका रज्जु है, और ये इसके मायोटोम्स हैं। इस प्रकार से ये एक टिपिकल कॉर्डेट की स्ट्रक्चर है। Three fundamental characters of Chordata. Chordata के तीन जो मूल लक्षण हैं जो बाल्फोर ने सबसे पहले बताया 1880 में, वो हैं presence of notochord, presence of pharyngeal gills, presence of dorsal tubular nervous system. यानी notochord की उपस्थिति प्राणियों के, कॉर्डेट प्राणियों के जीवन के किसी भी अवस्था में मध्य रेखा के समानांतर एक ठोस रॉड के समान कोशिकाओं से निर्मित आहार नाल और तंत्रिका रज्जु के मध्य में एक संरचना पाई जाती है जो शरीर को आधार प्रदान करती है, उसे notochord कहते हैं।
दूसरा है pharyngeal gills की उपस्थिति। इन ये pharyngeal gills, gills तो नॉन कॉर्डेट में पाए जाते हैं, लेकिन फेरिंजियल, फेरिंग्स के अंदर छिद्र होने से जो गिल्स बनते हैं उनको pharyngeal gills कहते हैं। ये केवल Chordates के अंदर पाए जाते हैं। ये गिल्स जो है वो श्वसन का काम करते हैं। गिल्स जीवन की प्रारंभिक अवस्थाओं में अवश्य पाए जाते हैं, बाद में गायब होकर के हो सकता है वो लंग्स में रूपांतरित हो जाते हों, लेकिन इनिशियली वो गिल्स पाए ही जाते हैं और ये श्वसन के लिए जरूरी होते हैं। तीसरा है पृष्ठीय नलिकाकार तंत्रिका तंत्र। सभी Chordates के अंदर एक इकहरी नलिकाकार खोखली बिना गैंग्लियन के तंत्रिका रज्जु पाई जाती है, जो शरीर में देह गुहा के बाहर मध्य पृष्ठ रेखा के समानांतर होती है। ये अग्रभाग में जाकर के संघनित होकर के मस्तिष्क में बदल जाती है। उसके बाद में Chordata के अन्य लक्षण हैं, जैसे कि इनमें अक्षीकरण पाया जाता है या एक्सिएशन पाया जाता है, अर्थात शरीर में एक स्पष्ट अक्ष पाया जाता है। अग्रभाग से लेकर के पश्च भाग तक एक एंटीरियर और पोस्टीरियर एक लाइन पाई जाती है, एक एक्सिस पाई जाती है, जिसके समानांतर सभी अंगों का वितरण होता है। इनका शरीर द्विपार्श्व सम्मित होता है, यानी बीच में से अगर काटा जाए तो दो बराबर के भागों में विभाजित हो जाता है और खंडों में विभक्त होता है। मेटामेरिकल सेगमेंटेशन इनमें पाया जाता है। त्रिस्तरीय प्राणी होते हैं, अर्थात इनमें एक्टोडर्म, मेसोडर्म और एंडोडर्म तीनों प्रकार की जर्म लेयर पाई जाती हैं। अधिकतर प्राणियों का शरीर मुख्यतः तीन भागों में बटा होता है, सिर, धड़ और पूंछ में बटा हुआ होता है। इनमें अंगतंत्र स्तर का शारीरिक संगठन होता है, जो सबसे उच्चतम स्तर का शारीरिक संगठन है वो इसमें पाया जाता है, सुविकसित प्रकार का, यानी अंग अपने अपने कार्यों के लिए विशिष्टीकृत हो जाते हैं इस प्रकार के अंगतंत्र सिस्टम में। ये नियततापी अर्थात अनियततापी होते हैं। नियततापी का मतलब जिनका बॉडी टेम्परेचर कांस्टेंट रहता हो, बदलते हुए बाह्य वातावरण के खिलाफ, और जो अनियततापी जिनका बदलता हुआ रहता हो, तो दोनों ही प्रकार के प्राणी इनमें पाए जाते हैं। इनका जो हृदय है, हृदय पाया जाता है लेकिन अधरतल पर स्थित होता है। इनमें बंद प्रकार का रुधिर परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। इनमें बाह्य कंकाल सुविकसित प्रकार का पाया जाता है। इनमें अंतः कंकाल अस्थियों का या उपास्थियों का बना हुआ होता है और वो जीवित होता है, लिविंग एंडोस्केलेटन होता है, जो शरीर को सुरक्षा आलंबन प्रदान करता है और शरीर में लंबाई बढ़ने के साथ साथ उसमें भी लंबाई, उसकी लंबाई भी बढ़ती है। इनमें पश्च गुदीय पूंछ पाए जाते हैं, यानी कि गुदा के पीछे वाला जो भाग है वो पूंछ बनाता है इसमें, और नॉन कॉर्डेट के अंदर इसका उल्टा होता है, यानी गुदा से पहले वाला भाग पूंछ बनाता है, अर्थात उनकी जो गुदा है वो पूंछ के अंतिम सिरे पर होती है, वो नॉन कॉर्डेट में होता है। मध्य पृष्ठ रुधिर वाहिनी में रक्त का बहाव अगर देखें तो Chordata में आगे से पीछे की ओर होता है और नॉन Chordata में पीछे से आगे की ओर होता है। तो ये एक बेसिक अंतर है इन दोनों में। इनमें अधिकतर लैंगिक जनन पाया जाता है, प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष भ्रूणीय विकास होता है, यानी लार्वल स्टेज हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। इनमें पुनरुद्भवन की क्षमता बहुत कम पाई जाती है, नॉन Chordata में ज़्यादा पाई जाती है, जैसे कि तारा मछली है, प्लेनेरिया है, इनमें बहुत ज़्यादा पुनरुद्भवन की क्षमता पाई जाती है। लेकिन Chordata में सिर्फ छिपकली की पूंछ दोबारा आ सकती है, इतना सा पुनरुद्भवन उनमें पाया जाता है।
Chordata का अगर क्लासिफिकेशन देखें तो Chordata में लगभग साठ हज़ार प्रजातियां इस धरती पर पाई जाती हैं। उनमें जो कॉर्डेट हैं उनमें Chordata को चार उपसंघों में बांटा गया है, चार हेमिकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा, सेफेलोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा। इनमें से प्रथम तीन हेमिकॉर्डेट, यूरोकॉर्डेट और सेफेलोकॉर्डेट, इनको प्रोटोकॉर्डेट या लोअर कॉर्डेट के नाम से जानते हैं, क्योंकि इनमें notochord सिर्फ notochord के रूप में रहती है। जबकि जो चौथा है वर्टिब्रेटा, उनमें notochord इनकी vertebral कॉलम में बदल जाती है, इसलिए उनको वर्टिब्रेट्स कहते हैं। और प्रथम तीन को इनवर्टिब्रेट कॉर्डेट कहते हैं। इन तो वर्टिब्रेट्स को यूकॉर्डेट और हायर chordates भी कहते हैं, क्योंकि उनमें vertebral कॉलम पाई जाती है। अब पहला लेते हैं हेमिकॉर्डेटा। हेमिकॉर्डेटा वो प्राणी होते हैं जिनमें आधी यानी हाफ Chordata notochord पाई जाती है। Half notochord bearer animal. Gegenbaur ने सबसे पहले इनको एंटेरोपन्यूस्टा कहा था और बेटसन ने सन अठारह सौ पचासी में इनका नाम हेमिकॉर्डेटा नाम रखा। इनके जनरल कैरेक्टर कुछ इस प्रकार हैं। सभी हेमिकॉर्डेट जो है मराइन होते हैं, वर्मीफॉर्म होते हैं यानी कृमि रूप होते हैं। इनका बॉडी सॉफ्ट होती है और तीन भागों में विभक्त होती है, प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक, यानी शुंड, कॉलर और धड़ इनमें बटा हुआ रहता है। ये बरोइंग एनिमल होते हैं, बिलकारी जीव होते हैं। इनका इनमें एंटीरोसील प्रकार की गुहा पाई जाती है जो तीन भागों में विभक्त होती है। आगे के भाग में प्रोटोसील, मध्य भाग में मीजोसील और अंत में मेटासील पाई जाती है। इनमें Postanal Tail नहीं पाई जाती, यानी इनमें जो गुदा है वह पूंछ के अंतिम सिरे पर पाई जाती है। इसका मतलब कॉर्डेट का जो मूलभूत कैरेक्टर है वो इनमें नहीं होता है। तंत्रिका तंत्र केवल कॉलर भाग में होता है, तंत्रिका वलय के रूप में पाया जाता है। इनमें वास्तविक notochord अनुपस्थित होती है, इसके स्थान पर मुखीय अंधनाल पाई जाती है। देह भित्ति में केवल एपिडर्मिस पाई जाती है, डर्मिस का अभाव होता है। इनमें म्यूकस ग्लैंड पाई जाती है एपिडर्मिस में, जिससे म्यूकस इनमें स्रावित रहता है और लसलसा शरीर बना हुआ रहता है। इनकी एलिमेंट्री कैनाल you आकार की होती है, इनके बिल भी यू आकार के होते हैं। इनमें एंडोस्केलेटन नहीं पाया जाता, किसी प्रकार की बोन इनमें नहीं पाई जाती। इनका परिसंचरण तंत्र खुला होता है और पृष्ठीय हृदय होते हैं। रक्त में वेनेडियम नामक वर्णक पाया जाता है। इनमें प्रोबोसिस में पाए जाने वाले एकमात्र ग्लूरो ग्लोमेरुलस के द्वारा उत्सर्जन होता है, एक्सक्रीशन ओनली बाय ग्लोमेरुलस। ये यूनिसेक्सुअल या एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होते हैं, एक लिंगी होते हैं, बाई निषेचन होता है। ये इनमें परिवर्धन इनडायरेक्ट होता है, यानी इनमें टॉर्नेरिया लार्वा पाया जाता है। ये टॉर्नेरिया लार्वा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो ये साबित करता है कि सभी कॉर्डेट का विकास टॉर्नेरिया से ही हुआ है। इस प्रकार से ये फाइलम Chordata के जनरल कैरेक्टर्स थे। अब इसमें ये देखें कि पूरे संसार भर में हेमिकॉर्डेटा में केवल 80 प्रजातियां इस धरती पर पाई जाती हैं और उन 80 प्रजातियों को दो क्लासों में बांटा गया है, एंटेरोपन्यूस्टा और टीरोब्रैंकिया।
एंटीरोपन्यूस्टा का उदाहरण बेलानोग्लोसस है और टीरोब्रेंकिया का उदाहरण एटुबेरिया या टाइकोडेरा है जो इसमें पाए जाते हैं। जैसे कि ये चित्र है एक बेलानोग्लोसस का। इस बेलानोग्लोसस के चित्र में हम देख रहे हैं कि एक प्रोबोसिस कॉलर, आगे का भाग प्रोबोसिस है, ये मध्य भाग कॉलर है और यहाँ से लेकर के यहाँ तक का पूरा भाग ये इसका ट्रंक है। इस ट्रंक में ही इसके गिल रीजन पाया जाता है और anus पाई जाती है और ये पूरा इसमें पाया जाता है। इस प्रकार से हमने ये देखा कि Chordata का ये हमने डिटेल अध्ययन किया। आज के लिए इतना ही। अगले चैप्टर में हम यूरोकॉर्डेटा के बारे में पढ़ेंगे। Thank you.